राम राम किसान भाइयों, मैं भरत गहलोत आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel all India potato farmers में। किसान भाइयों, आज 27 अप्रैल 2023 आज इस video में हम आलू के रेट के बारे में बात करेंगे और अभी डंप का आलू कितना बचा है गुजरात में उसके बारे में भी बात करेंगे। और देश के अलग अलग राज्यों में जहां आलू का स्टोर होता है वहाँ कोल्डो पे आलू के रेट की क्या पोजीशन है उसके बारे में भी बात ज़रूर करेंगे। तो किसान भाइयों, video पूरा देखें, स्किप करके ना देखें तो आपको पूरा जानकारी मिल जाएगा। सबसे पहले तो किसान भाइयों, मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ कि कुछ सामाजिक कारणों के कारण मैं लगभग नौ दस दिन के लिए आपके लिए video नहीं बना पाया, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। तो आज से हम डेली video डालेंगे। तो चलो video में आगे बढ़ते हैं। तो किसान भाई, आपसे मैं गुजारिश करूँगे करूँगा कि अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बाजू वाले नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखें, जिसकी वजह से video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो किसान भाई, सत्ताईस अप्रैल 2023 आलू के रेट के बारे में बात करें तो पहले तो बात कर लेते हैं कि डंप का आलू अभी गुजरात में समाप्ति की ओर है, मतलब कि दो पाँच परसेंट आलू ही डंप का आलू बचा होगा, ज़्यादा नहीं है। तो आज मैं रेट रेट में डंप के आलू का भी रेट बताऊंगा और कोल्ड में भी क्या भाव बिक्री हो रहा है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करें पुखराज आलू की, तो पुखराज आलू जो डंप का आलू है वो 600 से लेके 700 ने 750 रुपये, 600 से लेके 750 रुपया 80 केजी के हिसाब से, बिल्टी के हिसाब से बिक्री होता है डंप का आलू, पुखराज आलू। उसको क्विंटल में माने तो 750 से लेके 940 रुपया क्विंटल के हिसाब से बनता है और केजी में माने तो साढ़े सात रुपये से लेके नौ नौ रुपये, साढ़े नौ रुपये किलो के हिसाब से बिक्री होता है। ये बात थी गुजरात में पुखराज आलू जो डंप का आलू है। अब बात कर लेते हैं जो कोल्ड में पुखराज आलू की बिक्री हो रहा है उसके बारे में। तो कोल्ड का जो पुखराज आलू है वो 700 से 800 रुपया 80 केजी की बिल्टी के हिसाब से अभी बिक्री हो रहा है कोल्डो पे। उसको क्विंटल में माने तो 875 से लेके 1000 रुपया क्विंटल के हिसाब से, और अगर किलो में बताना हो तो आठ रुपया पचहत्तर पैसे से लेके दस रुपये के जी किलो के हिसाब से कोल्डो में पुखराज आलू का अभी बिक्री हो रहा है।
उसके बाद बात करें सुख्याति आलू की, जो राउंड शेप वाला आता है, उसका जो डंप का आलू है वो एक सौ पचास रुपये से लेके दो सौ रुपये बीस किलो के हिसाब से बिक्री होता है डंप का आलू, सुख्याति आलू। सात सौ पचास रुपये से एक हज़ार रुपया क्विंटल के हिसाब से बिक्री हो रहा है। और किलो में बताना चाहे तो साढ़े सात रुपये से लेके दस रुपये किलो के हिसाब से सुख्याति आलू, डंप का आलू गुजरात में अभी बिक्री हो रहा है। कोल्ड के आलू की बात करें सुख्याति आलू की, तो कोल्ड के आलू जो सुख्याति आलू है वो दो सौ रुपये से लेके दो सौ चालीस रुपये बीस किलो के हिसाब से बिक्री हो रहा है अभी कोल्डो पे। मतलब कि आठ सौ रुपये से लेके नौ सौ पचास रुपया अस्सी की जो किलो की जो बिल्टी होती है हमारे गुजरात में, उसके हिसाब से होता है आठ सौ से नौ सौ पचास रुपया। और क्विंटल में अगर बताना चाहे तो एक हज़ार रुपये से लेके ग्यारह सौ नब्बे रुपया, बारह सौ रुपया क्विंटल के हिसाब से सुख्याति आलू कोल्ड स्टोरेज का गुजरात में अभी बिक्री हो रहा है। उसके बाद बात कर लेते हैं बादशाह आलू की। तो बादशाह आलू सबसे पहले बात करें डंप वाले आलू की, तो एक सौ सत्तर रुपये से लेके दो सौ पच्चीस रुपया बीस किलो के हिसाब से अभी बिक्री हो रहा है। मतलब कि सात सौ रुपये से लेके नौ सौ रुपया अस्सी किलो की बिल्टी के हिसाब से अभी बादशाह आलू जो डंप लगे हुए हैं उसका अभी सौदे हो रहे हैं। मतलब कि आठ सौ पचहत्तर रुपये से लेके ग्यारह सौ पच्चीस रुपया, आठ सौ पचहत्तर रुपये से लेके ग्यारह सौ पच्चीस रुपया क्विंटल के हिसाब से बादशाह आलू की जो डंप वाला है उसके अभी बिक्री हो रहा है। उसके बाद बात करें कोलंबा आलू, तो कोलंबा आलू का डंप नहीं लगा है, लेकिन कोलंबा आलू जो कोल्ड में स्टोर हुआ है उसका जो रेट है वो नौ सौ रुपये से लेके एक हज़ार रुपया अस्सी किलो की जो बिल्टी होती है गुजरात में उसी हिसाब से अभी बिक्री हो रहा है। मतलब कि ग्यारह सौ पच्चीस रुपये से लेके साढ़े बारह सौ रुपया क्विंटल के हिसाब से कोलंबा आलू जो स्टोर का माल है उसका अभी बिक्री हो रहा है। तो किसान भाइयों, ये थे गुजरात में पुखराज, बादशाह, ख्याति और कोलंबा आलू के रेट के जानकारी आपको दिया मैंने, जो डंप का है और कोल्ड में है। तो अभी गुजरात में डंप का आलू जो समाप्ति मान लो, तो अभी कोल्डो में माल निकासी चालू हो गया है और मंडियों में भी कोल्ड के आलू की बहुत सारी डिमांड है। लेकिन किसान भाई एक बात ये भी है कि अभी गुजरात में सभी कोल्डों में जो बाहर के स्टेट से जो लेबर आती है, जो कट्टा उठा के गाड़ियाँ लोड करती है, वो लेबर अभी पूरी तरह आई नहीं है, ये बात भी ध्यान रखें। उसकी वजह से, उसकी वजह से मंडियों में जितना माल पहुंचना चाहिए इतना नहीं पहुंच रहा और उसकी वजह से डिमांड बढ़ी है। तो किसान भाइयों, अभी एक हफ्ते से लेके 10-12 दिन में या तो ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन में सभी कोल्डों में लेबर आ जाएगी, तो फिर उसके बाद मंडियों में थोड़ा ज़्यादा माल पहुंचेगा, तब क्या पोजीशन बनेगी वो भी आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अब फ़िलहाल वर्तमान की बात करें, प्रेजेंट की बात करें, तो अभी ये पोजीशन बनी हुई है। तो किसान भाइयों को मैं ये गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अपना माल या तो डंप लगाया है या तो अपने कोल्ड में डाला है, तो अपने स्टोर किए हुए आलू का या डंप किए हुए आलू का कुछ हिस्सा आप बेचने की कोशिश करें, जिसकी वजह से क्या होगा कि निकासी का जो संतुलन है वो बना रहेगा और अच्छे रेट में आपका आलू बिक्री हो जाएगा। फिर ऐसा ना हो कि आने वाले 10-15 दिन के बाद जब सभी जगह जगह पे लेबर आ जाए और सब किसान एक साथ में जाके आलू बेचने की कोशिश करेगा, तो फिर वही बात होके रह जाएगी कि भाई मंडियों में आलू बहुत जाएगा तो मंडियों पे प्रेशर बनेगा और प्रेशर बनेगा तो रेट डाउन होने की भी संभावना बनती है। तो किसान भाइयों, जिस साल आलू का प्रोडक्शन अगर ज़्यादा है या तो संतुलित है, तो उस टाइम पे किसानों को अपना जो <coughs> माल है, जो आलू है अपने कोल्ड में डाला है या तो डंप किया है, उसको संतुलन बना के बेचने की कोशिश करनी चाहिए और उसके कारण अपने आलू का जो उचित मूल्य है वो हमें मिल सकता है। तो किसान भाइयों, अगर मेरी बात पे सहमत हो और अगर मेरी जानकारी आपको सही लगती हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, एक कमेंट करके मेरे को बना बताना कि मैंने आपको जो जानकारी दिया है वो सही है या तो आपको जानकारी से कुछ फ़ायदा हो रहा है, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दूसरे किसान भाइयों को ये वीडियो शेयर भी ज़रूर करें, जिसकी वजह से दूसरे किसान भाइयों को भी ये जानकारी मिलेगी और उनको भी कुछ फ़ायदा होगा। तो किसान भाइयों, मैं आपसे विदा लेता हूँ, आने वाले वीडियो में फिर मिलेंगे। आपका दिन शुभ रहे। जय जवान, जय किसान।